दोस्तों, आज बात करेंगे Hyundai की एक full sized seven seater SUV hyundai Alcazar के बारे में, जिसमें कि नया पेट्रोल इंजन इंट्रोड्यूस किया गया है। और यहाँ पर अब जो पेट्रोल इंजन पहले हमें देखने को मिलता था वो 2000 सीसी का नेचुरली एस्पिरेटेड इंजन आता था, जिसमें कि 159 पीएस की पावर और 191 न्यूटन मीटर्स का टॉर्क देखने को मिलता था। जो इंजन अभी इंट्रोड्यूस किया गया है वो 160 बीएचपी की पावर और 253 न्यूटन मीटर्स का टॉर्क जनरेट करेगा। अगर डिफरेंस ऑफ फिगर्स देखा जाए तो यहाँ पर ये engine 1 bhp of additional power and 61 newton metres of torque additional produce करेगा। ये एक ऑल न्यू Hyundai engine है और ये अभी धीरे धीरे जो है और गाड़ियों में भी इंट्रोड्यूस किया जाएगा। इस नए इंजन के साथ में गाड़ी की बुकिंग्स ऑलरेडी ओपन हो चुकी हैं और जो बुकिंग अमाउंट है वो ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज है। ये इंजन हमें और भी Hyundai की लाइनअप CARS में देखने को मिल सकता है, जैसे कि ऑल न्यू वरना जो कि मार्च 21 को डेब्यू होनी है, और उसके अलावा क्रेटा एसयूवी में भी हमें ये इंजन देखने को मिलेगा। इसके साथ साथ Hyundai की सिस्टर कंपनी किया में भी हमें ये इंजन सेल्टॉस और कैरेंस में देखने को मिल सकता है। ये जो नया डेढ़ हजार सीसी का इंजन है, इसके अंदर क्लास लीडिंग पावर है petrol mid size SUV segment के लिए, और ये केटर करेगा अल्काज़ार, क्रेटा, सेल्टॉस और कैरेंस को, और इसके साथ साथ ये सिडान वरना को भी पावर प्रोवाइड करेगा। Hyundai का ये नया इंजन आरडीई कॉम्प्लिएंट है और ये E twenty ethanol fuel ready भी है। अगर इसके गियर चॉइसेस की यहाँ पर बात की जाए तो यहाँ पर आपको सिक्स स्पीड मैनुअल और सेवन स्पीड डीसीटी देखने को मिलेगा, जो कि रिप्लेस करता है six speed torque converter automatic को, जो कि फिलहाल 2000 सीसी पेट्रोल इंजन के साथ में अल्काज़ार में प्रोवाइडेड था। Alcazar 1.5 turbo petrol के अगर फर्दर फीचर्स की बात करें तो यहाँ पर आपको स्टार्ट स्टॉप टेक्नोलॉजी देखने को मिल जाएगी, जिसमें कि गाड़ी आइडियल कंडीशंस में ऑटोमेटिकली टर्न ऑफ और जब आप क्लच वगैरह प्रेस करेंगे तो ऑटोमेटिकली टर्न ऑफ हो जाएगी। अगर यहाँ पर इसकी क्लेम्ड फ्यूल एफिशिएंसी की बात की जाए तो 18 kmpl का माइलेज ये डीसीटी पर क्लेम करती है कंपनी और 17.5 kmpl का माइलेज मैनुअल गियरबॉक्स पर कंपनी क्लेम करती है। अगर सेफ्टी की बात करें तो यहाँ पर एक बहुत अच्छा इंट्रोडक्शन किया गया है। अल्काज़ार को 6 airbags including side and curtain airbags as standard देखने को मिलेंगे ऑल वेरिएंट्स पे, which is a big move in this segment और this is a very good step that should be appreciated for Hyundai. इसके साथ साथ अगर फर्दर चेंजेस की बात करी जाए तो अल्काज़ार को अब नई फ्रंट ग्रिल देखने को मिलेगी और new puddle lamps higher variants में देखने को मिल जाएंगे। अल्काज़ार डीजल की अगर यहाँ पर बात की जाए, जो कि ट्राइडेंट एसटी डेढ़ हजार लीटर इंजन के साथ में आता है, there are no changes there and that engine produces 115 bhp of power and 250 newton metres of torque. वो इंजन जो का तो रखा गया है, वहां पर कोई भी बदलाव नहीं किया गया है। उस इंजन के साथ में अगर गियर बॉक्स ऑप्शंस की बात की जाए तो वहां पर आपको 6 स्पीड मैनुअल और 6 स्पीड टॉर्क कन्वर्टर ऑटोमेटिक देखने को मिल जाता है। अगर अल्काज़ार के एक्सपेक्टेड प्राइसिंग की बात की जाए तो ये थोड़ा सा हायर साइड में होने वाला है as compare to the outgoing वर्जन। और अगर कंपनी के लाइनअप की बात की जाए तो ये एसयूवी आपको ट्यूसॉन से नीचे देखने को मिल जाती है Hyundai के लाइनअप में। और अगर इसके राइवल्स की बात की जाए तो यहाँ पर आपके Hector plus, Innova Hycross, Tata Safari और महिंद्रा XUV seven double O इसके कॉम्पिटिटर्स बन जाते हैं। क्या आपको लगता है कि डेढ़ हजार सीसी वाली टर्बो पेट्रोल इंजन के साथ में अल्काजार एक स्ट्रॉन्ग कंटेंडर है इस सेगमेंट में as compare to other rivals? Please do mention your thoughts in the comment section. और अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो जरूर इसको लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you so much for watching the video. Bye bye, take care of yourself and remember always drive safe. Bye bye दोस्तों।